दोस्तों नमस्कार जहिंद वन्दे मात्रम आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल गोल्डेन पार्शाला में प्यारे बच्चों यदि आपको चार्ट में पढ़ते हैं और NMS एक्जाम 2024 की तयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही खास होने वाल से हो वह प्रसन आपके बनते हैं तो ये क्लास आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाली है वीडियो को लाश तक बिना इस्किप के वह ज़रूर देखेगा आईए शुरू करते हैं सबसे पहला प्रसन आपकी स्क्रिन पर है आप सभी लोग कमेंट बाक्स में कमेंट करते याकवर तो राइट आंसर क्या है आप सभी लोग कमेंट बाक्स में लिखिए तो इसका बच्चों आपका राइट आंसर होगा बाबर ने सरोपर्थम तोपों का प्रियोग किया था इसके बाद है प्रश्ण संख्या दो किस मुगल सासक के दरबार में संगीत परतिबंधित आपसन है बाबर हुमायू औरंग जेव सहजाहा राइट आंसर बच्चों है औरंग जेव के समय में संगीत पर प्रतिबंध था इसके अलावा इतिहास को लिखने पर भी प्रतिबंध लगाया हुआ था प्रश्ण संख्या तीन सर टामसरो किसके दरबार में आया था तो इ आपसे कमेंट बॉक्स में लिखिए कोवन सा राइट आंसर इसका होना चाहिए तो इसका बच्चों आपका राइट आंसर होगा जहांगीर के सासनकाल में सर टामसरो भारत आया था इसके बाद बात करते हैं चारनम प्रश्ण सिविल सेवाएं किस सन में भारतियों के लिए प्रारम की दिए थी तो अठारा सो चववन, अठारा सो तिरपन, अठारा सो बावन या ठारा सो नब्बे राइट आंसर क्या होगा फश्ट आपसे मिलकूर सहीज का अंसर है अठारा सो चववन सिविमें भारतियों के लिए सिविल सेवाएं जो हैं प्रारम की गई थी पा इसका बच्चो राइट आंसर होगा, स्वामी विवकानंद ने राम कृश्न मिसन कि अस्थापना की थी, इसके अलावा दयानन्स रुषति की बात करेंगे तो इन्हों ने आरे समाज के अस्थापना की थी और राम करिशन परमहांस ये स्वामी विवेकानन्द के गुरू थे ध्यान रखेगा इंपोर्टेंट है और राजा राम मोहन राय ने ब्रम समाज के अस्थापना की थी ये इनसे आपका एक प्रशन जरूर बनेगा 100% शोर है तो आप समय लोग ये बातें अपने कापी पर लिख सकते हैं इसके अलावा छे नमा प्रशन है किताब उलहिंद किसकी रचना है आपसन है फैजी, अबुल फजल, अकबर या अलवरूनी तो राइट आंसर है किताब उलहिंद इसकी रचना अलवरूनी गिनने की थी फोर था आपसन मिलकुल इसका सही है साथ नमा प्रशन अलाई दरवाजा का निर्माण किसने किया था तो अलाई दरवाजा का निर्माण अलाउद दिन खिलजी, बलबन, रजिया सुल्तान या सहजहा तो राइट आंसर मुच्चों इसका होगा अलाउद दिन खिलजी अलाउद दिन खिलजी ने अलाई दरवाजे का निर्माण किया था इसके लाव सहाजहां ने कई इमारतों का निर्मान करवाया था जैसे आपका लाल किला हो गया ताज महल हो गया मोती मस्जिद हो गई तो इन सभी चीजों का निर्मान करवाया था आठ नमर प्रिशन है हमपी किसकी राजधानी थी बहमनी सामराज्य विजयनगर राज्य मालवाया जवनपुर तो हमपी जो थी वचों विजयनगर सामराज की राजधानी थी और विजयनगर सामराज की नियू किसने रखी थी तो ये थे हरिहर और बुक्का नाम के दो भाई भिशाई नगर सामराजी की निव रखी थी और विजैनेगर सामराजी की राजधानी हम पी थी इंपोर्टन प्रिशना पुछा दर्शता है नौ नम्म प्रिश्ण कहता है कि नोबेल पुरुषकार प्राप्त करने वाले प्रथम भारती विज्ञानिक कौन थे आपसन है सीवी रमन मेगनात साहा बीरबल साहनी प्रफुल चंद्र राय राइट आंसर इसका वच्चो होगा सीवी रमन इनको बहुत लावा प्रिषकार सरोपिखी के चेत्र में नोबेल पुरुषकार सरोपितंप्राप्त हुआ था तो फर्स्ट अप्सन बिलकुल सही आंसर है इसका तहसे ृप्रिश्ण है भारत में हरित्र करांत के जनक कौन है इंपॉर्टन प्रिश्ण है और कई बार पूछा द़ीया स्वामी इनाथन डाक्टर एपी जद अब्दुलकलाम और रामानुजन ध्यान के गां इंपोर्टन प्रशनिश्का है और इसका सही जवाब है वच्चों एमस स्वामी इनाथन से के अलावा अगर भारत में स्वैत करांथी के जनक बताएगा तो स्वैत करांथी के जनक डाक्टर वर्गीज कुरियन है और डाक्टर एपी जद अब्दुलकलाम को आप लोग जानते हैं ये हमारे पूरवराश्टिपत और मिसाइल मैंन के नाम से जाने जाते हैं प्रशन संख्या ग्यारा है भारत में लोह पुरुस कहलाते हैं लोह पुरुस के नाम से कौन जाना आपसन है आपके बाद सरदार पटेल, मोतीलाल नहरू, भगत सिंग या चंद सेखर आजाज तो सही जवाब आप सुभी को पता होगा अंसर है फर्स्ट आपसन सरदार पटेल को लोह पुरुस के नाम से जाना जाता है इसके अलावा भगत सिंग को सहीदे आजम कहा जाता ह ठीक ध्यान रखेगा इंपोर्टेंट है यहां से प्रिशन आपके बन सकते हैं बारनमा प्रिशन कहता है कि निमलिखित कतनों पर विचार कीजे तथा सही विकलब चुनिए यह है करो या मरो महत्मा गांधी तो करो मरो का नारा किसने दिया था तो महत्मा गांधी यह विलक आत्मा गांधी ने दिया था यह भी सही है आराम हराम है जवाहला नेहरू ने कहा था यह भी सही है तो आपसन पढ़ेंगे आपसन है ए सही है परन्तु बी गलत है तो यह हमारा आपसन नहीं होगा ए तथा बी दोनों सही है तो यही आपका सही जवाब होगा सेकेंड आपस हिटलर लेडिन या चर्चिल तो राइट आंसर वच्चों है हिटलर हिटलर ने नाजी पार्टी के स्थापना की थे इसके बाद है चवदा नम्म प्रश्ण किसके विचार को पंचसील का नाम दिया गया है डाक्टर एपी जेद बुलकलाम जवाहलान नहरू राजीव गांध एक्जाम 2010 की परिच्छा में पूंचे गए प्रश्ण सबसे पहले 15 नम्म प्रश्ण है मोहन जोद्रो की खोच किया था यानि मोहन जोद्रो जो सिंधोगार्टी सभिता का प्रमुख नगर था उसकी खोच किसने की थी सर जान मार्सल मार्टिन मार्टिमर हुईलर या राय हादूर दयाराम साहनी या फिर राखाल दास बनर जी इसके लिए हमने आपको ट्रिक भी बताया थी आप लोग याद रखेगा हद मोरा हद मोरा तो हद का मतलब क्या हुआ भी बताएंगे हम तो हद का मतलब है हडपा सभिता लब हडपा की खोच किसने की थी दयाराम साहनी ने हास की खोज दा और से दयाराम तो हडपा की खोज दयाराम सहनी ने की थी और मो रा मो से मोहन जोड़ो और रा से रा खाल दाश बनर जी तो इसको आप रिलेट करके याद कर सकते हूँ इंपोरेंट है और पूछा जाता है तो इसका आप सही जवाब जान गए होंगे सही जवाब होगा फोर्थ आप्चन राखाल दाज बनर जी इन्होंने मोहन जोड़ो की खोच की थी 1922 सिवी में ठीक ये इंपोर्टेंट है और 1921 सिवी में दयाराम साहनी ने हडपा की खोच की थी इसके बाद 16 नम्र प्रश्ण है महावीर स्वामी का जनम हुआ था तो पर महात्मा बुद्ध का जनम हुआ था और कुंडग्राम में महावीर स्वामी का जनम हुआ था और महावीर स्वामी कौन है ये जैन धर्म के 24 में तीर्थंकर थे सत्तना मप्रश्ण है कौन सा धर्म त्रिरत्न में विश्वास करता है तो त्रिरत्न में विश्वास करने वाला धर्म है जैन धर्म कामसा धर्म जैन धर्म है और 8 और मद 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 प्रारांव किया गा है तो सक्षअँमत का प्रारांव यह कनिस्क ने किया था और कनिस्क कौन थे तो यह कुछाण वनस के परशिद्र सांसक थे कनिस्क दियान रखेगा IMPORTANT है 19 प्रश्ण है निम्लिखित में से कौन मध्यकालिन भारत की प्रथम महिला साशिका थी ये प्रश्ण काफी बार पूछा गया है और इंपोर्टेंट है तो इसमें राई टांसर आपका हो जाएगा वज्चों रजिया सुल्तान रजिया सुल्तान इसकी पुत्री थी इसके बाद है प्रश्ण क्या 20 निम्लिखित में से कौन सुमेलित नहीं है तो कौन सा सुमेलित नहीं है फस्ट आपसने ताजमहल सहाजहा ने बनवाय था बिलकुल सही है बुलन दरवाजा अकबन ने बनवाय था बिल जहां ने बनवाया था तो यही आपका सुमेलित नहीं है इसलिए आंसर आपका थर्ड आफ्सन होगा कि किस ने यूरोप से भारत के बीद पहली बार शीरे समुद्री मार्की खोज की थी वासको डिगामा, अलमीदा, अलबुकर्क, बर्थो, लोम्यू या डियाज इसके बाद पंशनक्याब 22 बकसर कायुद्ध लड़ा गया था तो बकसर कायुद्ध कब लड़ा गया था उनिस सत्रा सो चौशट में इसका स्थर्ड आफ्सन मिल्कुल सही है सत्रा सो चौशट इसमें बकसर कायुद्ध लड़ा गया था तेजिस नम्म प्रश्ण है 1880 श्वी में इंडियन नेशनल कांग्रेस का अध्यच्छ था आपसन है जार्जी यूले तादा भाई नोरोजी डवल्यू सी बनर्जी डवल्यू वैडर बर्न राइट आंसर है डवल्यू सी बनर्जी थर्ड आपसन मिल्कुल सही होगा 1880 में कॉंग्रेस के अध्यच थे 24 नम्म प्रश्ण है पूर्ण सुराज प्राप्ति की होटना भारती राष्टी कांग्रेस ने कब की थी पूर्ण सुराज की मांग लाहौर अधिवैसन 1929 में तीन नम्म आपसन आपका सही है 1939 में लाहोर में अध्यवेशन होता है जिसकी अध्यषटा पंडिस जवाहला नहरू करते हैं और उसमें पूर्ट सुराज की मांग की जाती है तो ध्यान रखेगा थर्ड आपसम इसका विल्कुल सही है 1929 में पूर्ट सुराज की मांग की जाती है भारती राष्टी कांग्रेश के दोरा 25 नमों प्रशने सहायक संधी स्वविकार करने वाला परथम राज्य कौन सा था तो सहायक संधी सबसे पहले ध्यान देते हैं कि सहायक संधी किसी ने चलाई थी तो लाड वेलेजली थे कौन थे लाड वेलेजली जिन्होंने सहायक संधी जो है के तहत राज्यों को अपने ब्रिटेश सामराजे में मिलाने का काम किया था तो सहायक संधी किस ने चलाई थी लाड वेलेजली ने चलाई थी और इसके तहट सबसे पहले संधी को सविकार करने वाला राजिता मैसूर इसके अलावा हडपनीत किस ने अपनाई थी ये सभी लोग कमेंट बाक्स में लिखना है 26 नमर प्रशन है भारत में पर्थम बार रेल का रेल लाइन का निर्माण किन नगरों के बीच हुआ था तो इसका बच्चों सही जवाब है बंबई और थाड़े की बीच में 27 नमर प्रशन है आजाद हिंद पहुँच का गठन कब हुआ था तो इसका बच्चों सही जवाब कौन सा होगा आप सभी लोग कमेंट बाक्स में जरूर लिखिए फस्त आप संद है 1949 सकेंड आप संद नी सचालिस थर्ड आप संद नींस वाप संद पहुच की अस्थापना की थी तो सुभाष चंद्र बोस सुभाष चंद्र बोस ने 1942 में आजाद हिन्द फोज की स्थापना की थी इंपोर्टन प्रशन है और पूछा भी जा सकता है तो सभी लोग वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना ताकि उनको भी फाइदा हो सके और वो भी अपनी तैयारी सुचाव रूर से चला सके और हमारे चैनल के माद्धिम से आप बता सकते हैं और इसी प्रकार से और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही वेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले कि कोई भी वीडियो आपसे मिसना हो इसके बाद हम बात करेंगे अगली वीडियो में 2012 और 2013 की परिच्छा में पूछेगे प्रश्णों की तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तक तक के लिए धन्यवान